अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सब लोग ठीक ठाक होंगे। आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ बेसन का वाइटनिंग फेस पैक, जो कि आपकी स्किन को वाइटन करेगा, ब्राइटन करेगा, दाग धब्बे रिमूव करेगा, झुर्रियों को रिमूव करेगा, पिगमेंटेशन रिमूव करेगा और आपके कलर कम्प्लेक्शन को गोरा करेगा। अब तक आपने बहुत सारी क्रीमें, रेमेडीज़ यूज़ की होंगी, लेकिन बेसन का इस तरह से चैलेंज आपने कभी भी एक्सेप्ट नहीं किया होगा। तो ये चैलेंज आपने एक्सेप्ट करना है। सात दिन का चैलेंज है आपकी स्किन को वाइटन करने के लिए, ब्राइटन करने के लिए, दाग धब्बे रिमूव करने के लिए है, आपकी स्किन को निखारने के लिए है, क्लीन एंड क्लियर बनाने के लिए है। तो इस चैलेंज को आपने लाजमी एक्सेप्ट करना है। तो रेमेडी की तरफ चलते हैं। उससे पहले जल्दी से मेरे चैनल को subscribe कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरे पास है बेसन। बेसन बहुत अच्छा क्लींजर है, बहुत अच्छा नेचुरल एक्सफोलिएटर है। ये आपकी स्किन से डेड स्किन को रिमूव करता है, डेड इम्प्योरिटीज़ को दूर करता है और आपकी स्किन को क्लीन क्लियर बनाता है। जब आपकी डेड स्किन रिमूव हो जाती है तो ऑटोमेटिकली आपके ब्लैक एंड वाइट हेड्स भी रिमूव हो जाते हैं और जो दाग धब्बे होते हैं, निशानात होते हैं, वो भी रिमूव हो जाते हैं। तो यहाँ पर तीन बड़े चम्मच मैंने बेसन के ले लिए हैं, यानी कि ग्राम फ्लोर के ले लिए हैं। ग्राम फ्लोर जो कि बेसन है, हर घर की ज़रूरत है। अब तो वैसे भी रमज़ान आ रहा है तो बेसन आपके घर में मौजूद ही होगा। बेसन के इस फेस पैक को आपने तकरीबन सात दिन रेगुलर बेसिस पर इस्तेमाल करना और रिजल्ट आपके सामने होंगे। अब मैं इसमें ऐड कर दूंगी एक बड़ा चम्मच मुल्तानी मिट्टी का। मुल्तानी मिट्टी भी आपकी स्किन के लिए बेहद बेनिफिशियल होती है। ये टैनिंग को रिमूव करती है, एक्सेस ऑयल को रिमूव करती है, आपकी स्किन को ब्राइट लाइट करती है, दाग धब्बे भी ये रिमूव करती है। आ, मुल्तानी मिट्टी का एक बड़ा चम्मच मैंने ले लिया है। अब मैं इसके अंदर ऐड कर दूंगी दो से तीन चुटकी हल्दी। हल्दी जो है एंटीबैक्टीरियल होती है, ये एक्ने के खिलाफ फाइट करती है। उसके बाद मैं इसमें दो से तीन कतरे ऐड कर दूंगी लीमू का रस। लीमू में होती हैं ब्लीचिंग एजेंट, जो कि आपकी स्किन को नेचुरली ये ब्लीच करता है, पॉलिश करता है, आपकी स्किन को जो है लाइटन करता है, ब्राइटन करता है, दाग धब्बों को भी रिमूव करता है। तो लीमू का रस मैंने सिर्फ दो से तीन कतरे ही ऐड कर देने हैं। अब मैं इसमें ऐड कर दूंगी मिल्क, यानी कि लैक्टिक एसिड। इसमें दूध में होता है, कच्चे दूध में होता है लैक्टिक एसिड। ये आपकी स्किन को ब्राइट एंड लाइटर बनाता है, स्किन टोन को इवन करता है, फेस से जो भी ब्लेमिशेस वगैरह होते हैं उनको रिमूव करता है, झुर्रियों को रिमूव करता है, एंटी एजिंग के प्रोसेस को स्लो डाउन करता है और आपकी स्किन को काफ़ी ज़्यादा अच्छा कर देता है। तो यहाँ पर मैंने इसमें दूध ऐड कर देना है और दूध आपने इसके अंदर इतना ऐड करना है ये अच्छा सा पेस्ट बन जाए। तो यहाँ पर मैं इसमें थोड़ा थोड़ा दूध ऐड करती रहूँगी ताकि ये अच्छा सा पेस्ट बन जाए। जब आपने इस पैक को यूज़ करना है सात दिन रेगुलर, यानी कि रोज़ाना आपने इसका इस्तेमाल करना है इस पैक का, और किस तरह से इस पैक का इस्तेमाल करना है सारा कुछ मैं आपको इसी वीडियो में बताऊंगी, ठीक है जी। तो इसको इस्तेमाल करने के बाद आपने मेरे साथ फीडबैक लाजमी शेयर करना है, इसका आपने रिजल्ट मेरे साथ कमेंट बॉक्स में लाजमी शेयर करना है कि आपको इसके रिजल्ट कैसे मिले हैं।
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैं थोड़ा थोड़ा इसमें दूध ऐड करती रहूँ। जब तक ये रेमेडी तैयार होती है उससे पहले मेरे चैनल को जल्दी से subscribe कर लीजिएगा। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं पैक तैयार हो चुका है बेसन का। अब इसको हमने यूज़ करना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने धुले हुए फेस पर, धुले हुए हैंड पर इसको अप्लाई कर लूँगी। आप अपने फेस पर इसको अप्लाई कीजिएगा। मैं इसको ज़्यादा इसलिए बनाती हूँ क्योंकि मैं अपने हाथों और पाँव पे और गर्दन पे भी इस, जो भी रेमेडी बनाती हूँ उसका लाजमी इस्तेमाल करती हूँ। तो यहाँ पर मैं इसको अपने पूरे फेस पर अच्छे तरीके के साथ लगा लूँगी। जिस तरह से हम कोई पैक यूज़ करते हैं उसी तरीके से मैं इसको अपने फेस पे अच्छे तरीके से पूरा लगा लूँगी। गर्दन पर भी लगा लेना है, हाथों और पाँव पर, बाजुओं पर भी इसको लगा लेना है आपने अच्छे तरीके के साथ। और यहाँ पर आपने इसको सूखने देना है, तकरीबन 20 मिनट या फिर 10 मिनट का वेट करना है जी। तो यहाँ पर 10 मिनट हो चुके हैं, ये अच्छे तरीके से सूख चुका है। अब आपने क्या करना है, थोड़ा थोड़ा दूध लगाते रहना है अपने उंगलियों पर, उसको अच्छे तरीके से मसाज कर लेना है। यहाँ पर आपने तकरीबन 4 से 5 मिनट तक अच्छे तरीके से मसाज करना है। जब अच्छे तरीके से आप मसाज कर लोगे 4 से 5 मिनट का, तमाम डेड स्किन रिमूव हो जाएगी, आपकी स्किन जो है नेचुरली एक्सफोलिएट हो जाएगी। जब 4 से 5 मिनट इसको अच्छे तरीके से आप मसाज कर लोगे उसके बाद आपने इसको जो है नॉर्मल पानी के साथ वॉश कर लेना है, धो लेना है। ये काम आपने रोज़ाना करना है। 10 मिनट इसको रहने देना है पैक को, उसके बाद 5 मिनट आपने अच्छे तरीके से मसाज करना है, उसके बाद धोना है। इसको आपने रोज़ाना इस्तेमाल करना है और आप देखेंगे आपकी स्किन इतनी ज़्यादा अच्छी हो जाएगी, सॉफ्ट हो जाएगी, साथ ही पिगमेंटेशन, छाइयाँ, झुर्रियाँ सारा कुछ रिमूव हो जाएगा और आपकी स्किन ग्लास स्किन में कन्वर्ट हो जाएगी। ठीक है, इसको आपने 7 दिन रेगुलर बेसिस पर इस्तेमाल करना है और 7 दिन के बाद जब आपको इसके अच्छे रिजल्ट मिल जाए फिर भी अगर आप इसको इस्तेमाल करना चाहते हो तो करते रहोगे, नहीं तो आप इसको एक दिन छोड़ के एक दिन लाजमी इस्तेमाल कर सकते हैं। आप इसको एज अ जो है फेस वॉश के तौर पर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये बहुत अच्छा क्लींजर है। ठीक है जी, अगर आपको इस वीडियो के रिलेटेड कोई भी बात समझ नहीं आई तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं।